हेलो दोस्तों, सलाम आदाब, नमस्कार, स्वागत है जावेद खान ऑटो व्लॉग में। मैं हूं आपका दोस्त जावेद खान। दोस्तों फिर से हाजिर है आपके सामने एक और नया वॉक अराउंड वीडियो लेके, और आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं दोस्तों मारुति की न्यूली लॉन्च बलेनो के सबसे टॉप एंड और टॉप से एक नीचे यानी कि जीटा और अल्फा मॉडल का वॉक अराउंड वीडियो। पूरा डिटेल से जानेंगे दोस्तों इस वीडियो के अंदर कि दोनों मॉडल में क्या क्या डिफरेंसेस आते हैं और कौन सा मॉडल आपके लिए वैल्यूबल होने वाला है और कौन सा मॉडल आपको लेना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, अगर चैनल पे पहली बार विजिट करें या पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपना ढेर सारा प्यार हमें दिखाएं। दोस्तों इस वीडियो को शूट करने के लिए हम आए हैं आज किस लोकेशन पे, इस लोकेशन के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों ये है नेक्सा मोटरक्राफ्ट का शोरूम जो लोकेटेड है वैशाली मेट्रो के बिल्कुल जस्ट नियर में और कंट्री इन होटल के बिल्कुल जस्ट बराबर में। तो आप देख सकते हैं कंट्री इन होटल बिल्कुल बराबर में है और नेक्सा का शोरूम आप इजीली पहुंच सकते हैं। यहाँ पर आपको गाजियाबाद के अंदर best deal best service provide की जाती है पूरे एन सी आर के अंदर। अगर आप एन सी आर से कहीं से भी हैं तो आप डायरेक्टली इस शोरूम पे विजिट कर सकते हैं या स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले शुरुआत करते हैं गाड़ी की चाबियों के साथ में। तो ये सबसे राइट हैंड साइड पे मेरे अल्फा मॉडल खड़ा है और लेफ्ट में मेरे ग्रे कलर में खड़ा है इसका जीटा मॉडल। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे दोनों गाड़ियों की चाबी के साथ में। तो दोनों गाड़ियों की जो चाबियां हैं वो कुछ इस, इस तरीके से आपको नज़र आती हैं। दोनों चाबियां बिल्कुल कॉमन ही आपको मिलती हैं और दोनों चाबियों में सेम ही फीचर्स आपको मिलते हैं, लॉक अनलॉक। और डिज़ाइन की अगर बात करें तो ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन आपको पीछे की तरफ नेक्सा प्रोडक्ट के अंदर सभी में मिलता है। उसके अलावा दोस्तों बात करेंगे गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल के साथ में। तो प्रोफाइल में कॉस्मेटिक थोड़े से चेंजेस आपको जीटा और अल्फा मॉडल के अंदर मिलने वाले हैं। बोनट डिज़ाइन की बात करेंगे तो काफ़ी स्टाइलिश आपको मिलेगा इसका बोनट डिज़ाइन और काफ़ी प्रीमियम आपको फील कराता है। नीचे की तरफ आपको मिल जाएगा क्रोम का ग्रिल देखने के लिए, क्रोम की ग्रिल काफ़ी बेहतरीन आपको नजर आती है। हेडलाइट की अगर बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स आपको मिलते हैं with L E D indicator L E D के साथ में। नीचे की तरफ आपको क्रोम की फिनिशिंग देखने के लिए मिलेगी आपको यहाँ पर फोग लाइट के इस बेजल के साथ में। हालांकि आपको अल्फा मॉडल के अंदर ही फोग लाइट अवेलेबल होती है, आपको जीटा मॉडल में नहीं मिलती है। और नीचे की तरफ आपकी जो ग्रिल है फोग लाइट की वो काफ़ी बढ़िया आपको डिज़ाइन के साथ नजर आती है। तो दोस्तों ये डिज़ाइन आपको नज़र आ रहा है इसके जीटा मॉडल का, जो फ्रंट से आप लुक देख रहे हैं ये है इसका जीटा मॉडल। अब बात करते हैं साथ में ही खड़े हुए अल्फा मॉडल के बारे में दोस्तों। तो अल्फा मॉडल में काफ़ी सारे बदलाव आपको देखने के लिए मिलते हैं। हालांकि बम्पर वगैरह में किसी तरीके का चेंजेस आपको नहीं मिलता है। और हेडलाइट की अगर बात करें तो हेडलाइट असेंबली भी आपको कॉमन ही नजर आती है, लेकिन आपको थोड़ा सा डिफरेंस नजर आएगा इसकी फोग लाइट के साथ में। तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ फोग लाइट भी मिलती है एल ई डी के साथ में, जो काफ़ी अच्छे डिज़ाइन के साथ अवेलेबल होती है। उसके अलावा ग्रिल में काफ़ी बदलाव आपको देखने के लिए मिलने वाला है दोस्तों। जो ग्रिल है आपको मिलेगी ग्रिल अच्छे डिज़ाइन के साथ में। अगर डिज़ाइन की बात करें तो डिज़ाइन के साथ साथ आपको यहाँ पर एक कैमरा भी मिलने वाला है जो आपको दूसरे मॉडल में नहीं अवेलेबल होता है। आप देख सकते हैं एक कैमरा आपको यहाँ पे मिल जाता है। नीचे की तरफ फॉग लाइट की जो असेंबली है वो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे डिज़ाइन के साथ आती है। और ये है फ्रंट फेसिया अल्फा मॉडल का और ये मॉडल है आपका जीटा मॉडल। तो दोनों दोस्तों में फ़र्क नज़र आपको ईजिली नज़र आ जाता है।
चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों गाड़ियों के रियर प्रोफाइल के बारे में। तो रियर प्रोफाइल में आपको कुछ कॉस्मेटिक बदलाव देखने के लिए नजर आने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे गाड़ी के इस डिज़ाइन के साथ में। तो रियर प्रोफाइल में आपको डीफोगर वॉशर वाइपर का ऑप्शन मिलता है, हाई स्टॉप माउंट लैम्प मिल जाती है आपको जीटा मॉडल के अंदर। ऊपर की तरफ आपको एंटीना मिल जाता है, डीफोगर भी आपको यहीं पे ही अवेलेबल हो जाता है दोस्तों वॉशर वॉशर वाइपर के साथ में। हालांकि आपको बूट पे क्रोम का काम देखने के लिए मिल जाता है काफ़ी अच्छी फिनिशिंग के साथ में। उसके अलावा जो रियल लाइट्स हैं वो एल ई डी कॉम्बिनेशन के साथ आपको अवेलेबल होती हैं। बलेनो की बैजिंग आपको मिल जाएगी, सुजुकी का लोगो आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा। हालांकि आपको यहाँ पे कैमरे का ऑप्शन भी दिख जाएगा, आपको रियर में कैमरा भी नजर आएगा। नीचे बम्पर की बात करेंगे दोस्तों तो जीटा मॉडल का बम्पर आपको four eyes parking sensor two reflector के साथ अवेलेबल होता है। तो ये रियर प्रोफाइल है आपके जीटा मॉडल का। और साथ में ही बात करेंगे यहाँ पर खड़े हुए अल्फा मॉडल के साथ में। तो दोस्तों अल्फा मॉडल में भी आपको बदलाव देखने के लिए नहीं मिलने वाला। हालांकि आपको जो कलर का कॉम्बिनेशन है वो डिफरेंट नजर आ रहा है, वो वाइट ग्रे कलर और ये वाइट कलर के साथ है। आपको यहाँ पर भी डिफोगर वॉशर वाइपर का ऑप्शन मिल जाता है, स्टॉप माउंट लैम्प मिल जाता है, बलेनो की बैजिंग मिल जाती है, से, सेम आपको मिलती है रियल लाइट्स। नीचे की बात करेंगे तो four eyes parking sensor bumper के साथ आपको अवेलेबल हो जाता है विद टू रिफ्लेक्टर के साथ में। तो देख सकते हैं ये है दोनों का रियर प्रोफाइल दोस्तों। तो रियर से किसी भी तरीके का बदलाव आपको इसमें नज़र नहीं आता है। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं दोनों कार के बूट स्पेस के बारे में। तो बूट स्पेस में किसी भी तरीके का बदलाव आपको नहीं मिलता है। जैसा बूट स्पेस आपको गाड़ी के जीटा मॉडल में मिलता है वैसा ही बूट स्पेस आपको और वही यूटिलिटी के साथ मिलता है आपको अल्फा मॉडल के अंदर। आपको केबन के अंदर एक लाइट मिल जाती है, सिक्सटी फोर्टी रियर सीट्स मिलती है, पार्सल ट्रे का ऑप्शन आपको अवेलेबल हो जाता है। उसके अलावा बात करेंगे तो ये है आपके अल्फा मॉडल का बूट स्पेस। तो बूट स्पेस में किसी भी तरीके का बदलाव आपको नज़र नहीं आता है। तो दोनों का बूट स्पेस आपको कॉमन ही मिलता है। आप देख सकते हैं दोस्तों रियर से बूट का जो केबन है वो किस तरीके से आपको नजर आता है। बूट को गेट एंड गेट ओपन करने के लिए भी सेम ही तरीके का प्रोसेस आपको यहाँ पर यूज करना पड़ता है। तो चलिए दोनों दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों कार के साइड प्रोफाइल के बारे में। तो साइड प्रोफाइल से कुछ इस तरीके से आपको दोनों गाड़ियां नजर आती हैं। सबसे पहले बात करेंगे जीटा मॉडल के साथ में। तो जीटा मॉडल का साइड प्रोफाइल कुछ इस तरीके का आपको नजर आता है। आपको क्लीन फेंडर लाइन मिलती है, फेंडर पे ही आपको पीछे की तरफ जाती हुई करेक्टर लाइंस आपको नजर आ जाती हैं, क्रीज लाइंस जिनको बोलते हैं। उसके अलावा electronically adjustable foldable outside mirror मिलते हैं आपको, इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल फोल्डेबल, और एक एल ई डी इंडिकेटर भी आपको मिल जाता है बूट के। उसके अलावा दरवाजे पे आपको मिलते हैं क्रोम के डोर हैंडल देखने के लिए, विंडो पे आपको मिल जाती है क्रोम की फिनिशिंग देखने के लिए, साथ में ए पिलर बी पिलर मिलते हैं आपको सेम कलर कॉम्बिनेशन के साथ में। बात करेंगे यहाँ पर अब टायर साइज़ के बारे में दोस्तों। तो दोनों में टायर साइज़ में थोड़ा सा फ़र्क आपको नज़र आने वाला है। हालांकि टायर साइज़ में फ़र्क नहीं है, सिर्फ कलर का जो रिम का जो कलर है अलॉय व्हील की वो चेंज हो जाता है। यहाँ पर आपको सिल्वर कलर के मेटल के साथ में मिलता है, गन मेटल का बना हुआ है अलॉय व्हील। टायर साइज़ की अगर डायमेंशन की बात करें तो सोलह इंच के टायर्स आपको अवेलेबल हो जाते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं यह है साइड प्रोफाइल बलेनो के जीटा मॉडल का। चलिए अब बात करते हैं अल्फा मॉडल के साइड प्रोफाइल के साथ में। तो अल्फा का साइड प्रोफाइल कुछ इस तरीके से नजर आता है दोस्तों आपको।
आपको हालांकि यहाँ पे अलॉय व्हील का जो डिज़ाइन है वो चेंज देखने के लिए मिलता है। मैं आपको दोनों एक ही पोर्शन में दिखाता हूँ। वो आप देख रहे हैं जीटा मॉडल का अलॉय व्हील और ये साथ में आप देख रहे हैं अल्फा मॉडल का अलॉय व्हील। यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की काफ़ी अच्छी फिनिशिंग के साथ में machine cut alloy wheel available होता है। उसके अलावा करेक्टर लाइंस आपको कॉमन ही नज़र आती हैं। हालांकि आपको एक बदलाव देखने के लिए साइड प्रोफाइल में मिलने वाला है। आपको यहाँ पर जो आउटसाइड मिरर है उन पर मिलते हैं आपको सिक्सटी थ्री सिक्सटी वाले कैमरे के ऑप्शन भी। तो देख सकते हैं ये बदलाव आपको मिलता है इसके साइड प्रोफाइल के अंदर। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं जीटा मॉडल के साइड प्रोफाइल के साथ में। तो साइड प्रोफाइल कुछ इस तरीके से आपको नजर आता है जीटा मॉडल का। आप देखेंगे साइड प्रोफाइल में आपको काफ़ी सारे बदलाव देखने के लिए मिलते हैं। सबसे पहले दोस्तों देखेंगे आपको विंडो पे मिलने वाले हैं लेदर वेब के साथ काफ़ी अच्छे डिज़ाइन देखने के लिए, लेदर वेब कंट्रोल आपको मिलेंगे, वो ऑर्नामेंट्स देखने के लिए आपके पीछे वाले जो विंडो है उन पे। साथ में आपको पियानो फिनिशिंग देखने के लिए मिल जाएगी, साथ में पावर विंडो का बटन, क्रोम का डोर हैंडल मिलेगा, नीचे बोतल होल्डर, स्पीकर मिल जाएगा दोस्तों आपको। रियर केबिन की अगर बात करें तो दोस्तों इस तरीके से नजर आता है रियर का केबिन आपको मिलता है। यहाँ पे सभी हेडरेस्ट हाइट के हिसाब से एडजस्टेबल, आप इनको हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। हेडरेस्ट सभी के सभी sixty forty rear seat foldable मिलती है। पीछे की तरफ आपको मिल जाता है ए सी का वेंट देखने के लिए, साथ में मिल जाता है चार्जिंग सॉकेट। आप मोबाइल चार्जिंग सॉकेट भी यूटिलाइज कर सकते हैं। दो चार्जिंग सॉकेट आपको दोस्तों यहाँ पर अवेलेबल होते हैं रियर में। तो फैब्रिक क्वालिटी की अगर बात करें तो काफ़ी बढ़िया फैब्रिक क्वालिटी आपको मिल जाती है। उसके अलावा ड्राइवर पैसेंजर केबन से व्यू की बात करते हैं तो कार का व्यू कुछ इस तरीके से आपको नजर आने वाला है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं जीटा मॉडल के रियर प्रोफाइल के बारे में। तो रियर प्रोफाइल ऑलमोस्ट आपको सेम ही मिलता है, किसी तरीके का बदलाव आपको रियर प्रोफाइल में नहीं मिलता है। आपको सेम हेडरेस्ट वगैरह मिलता है, सेम हेडरूम वगैरह मिल जाता है। उसके अलावा आप देखेंगे पावर विंडो वगैरह के बटन जैसे आपको जीटा मॉडल में मिलते हैं वैसे ही मिलते हैं। हालांकि यहाँ आर्मरेस्ट का ऑप्शन अगर होता तो थोड़ा सा और प्रीमियम ये कार बन सकती थी, हालांकि प्रीमियम तो काफ़ी बेहतर है पहले से। नीचे की तरफ आपको ए सी वेंट मिलेगा, साथ में चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा और स्लाइडिंग आर्मरेस्ट मिलेगा विद यूटिलिटी स्पेस के साथ में। और रियर का केबन इसका व्यू इस तरीके से दोस्तों नजर आता है। जीटा मॉडल के ड्राइवर साइड विंडो की बात करें तो दोस्तों काफ़ी क्लीन और काफ़ी अच्छे लेदर वेब के साथ आपको अवेलेबल होती हैं। काफ़ी अच्छे ऑर्नामेंट्स आपको मिल जाते हैं, पावर Window के बटन मिल जाते हैं साथ में।
आठ percent making. Fuel level is low.
उसके अलावा देखेंगे काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती हैं आपको इसके अंदर।
Please take your time immediately.
क्रोम के डो, डोर हैंडल मिल जाते हैं।
Phone का वेट भी तो सोने में।
नीचे की तरफ bottle holder, paper holder, speaker का स्पेस मिल जाता है। स्पीकर हालांकि इसमें इनबिल्ट आपको अवेलेबल होता है। साइड में अगर बात करेंगे तो दोस्तों कुछ इस तरीके से नजर आता है इसका इंटीरियर क्लास। आपको ब्लैक एंड ब्लू कलर की कॉम्बिनेशन में नजर आएगा इसका इंटीरियर। काफ़ी प्रीमियम, आपको काफ़ी रिच दिखेगा। उसके अलावा आपको यहाँ पर आइडियल स्टार्ट स्टॉप का बटन मिलेगा, साथ में इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन भी मिलेगा साथ में। उसके अलावा काफ़ी बढ़िया क्रोम की फिनिशिंग देखने के लिए मिलेगी। ए सी वेंट पे आपको मिल जाएगा देखने के लिए काफ़ी अच्छे पियानो फिनिशिंग के ऑप्शन। मल्टी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले कुछ दोस्तों इस तरीके से नजर आता है। स्टीयरिंग पे ही कंट्रोल नजर आ जाएंगे आपको, वॉइस कमांड के, कॉल कनेक्टिविटी एंड म्यूजिक के कंट्रोल सभी नजर आएंगे। फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग आपको दोस्तों यहाँ अवेलेबल होगा। ड्राइवर साइड सीट की अगर बात करें तो हाइट के हिसाब से एडजस्टेबल रहेगी।
आपको हेडरेस्ट सभी के सभी हाइट के हिसाब से एडजस्टेबल रहेंगे। यूटिलिटी में बात करें तो दोस्तों आपको ड्राइवर साइड में ही मिलेगा आर्मरेस्ट का ऑप्शन स्लाइडिंग के साथ में, प्लस यूटिलिटी स्पेस। उसके अलावा म्यूजिक स्टीरियो की दोस्तों बात करें तो प्रो सेवन इंच का आपको मिलेगा प्रो स्टूडियो, जिसमें आप काफ़ी सारे फंक्शन करते हैं। यहाँ radio, iPhone connectivity, Apple CarPlay, Android Auto जैसे function, voice command connectivity, navigation वगैरह। नीचे की तरफ आपको डैशबोर्ड पे क्रोम का काफ़ी बढ़िया सिल्वर एक्सेंट का काम देखने के लिए मिलेगा। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाएंगे। नीचे charging, U S B charging socket काफ़ी फिनिश दिखती हुई मिलेगी आपको। क्रोम की गियर नॉब। आउटसाइड मिरर की दोस्तों अगर बात करें तो मिलता है आपको मैनुअली एडजस्टेबल, और साथ में आपको सनवाइजर पे ही मिल जाएंगे वैनिटी मिरर का ऑप्शन। केबिन के अंदर दो लाइट के ऑप्शन आपको नजर आ जाएंगे। तो दोस्तों ये तो है इसका जीटा मॉडल का व्यू। अब आपको दिखाते हैं अल्फा मॉडल का व्यू। तो दोस्तों अल्फा मॉडल का व्यू कुछ इस तरीके से नज़र आता है, जैसा आपको जीटा में मिला था वैसी ही चीज़ें आपको साइड विंडो में नज़र आने वाली हैं। हालांकि आपको यहाँ पे थोड़े से बटन बढ़ जाते हैं, थ्री सिक्सटी व्यू के बटन बढ़ जाते हैं, हेड ऑफ the unit का बटन आपका बढ़ जाता है, आप देखेंगे। उसके अलावा क्रूज कंट्रोल के स्टीयरिंग पे कंट्रोल आपके बढ़ेंगे यहाँ पर, जो आप काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। उसके अलावा जो मल्टी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले है वो थोड़ा सा और चेंज नज़र आता है आपको, आप देखेंगे उसमें काफ़ी फंक्शन आपको मिल जाएंगे। फ्यूल लेवल वगैरह, पावर विंडो वगैरह खुली हैं तो दरवाजे खुले हैं। उसके अलावा उसके अलावा स्टीयरिंग पे आपको क्रूज कंट्रोल का बटन मिलेगा, लेदर वेब का मिलेगा, वॉइस कमांड कनेक्टिविटी, और उसके अलावा जो चीज़ें हैं वो automatic climate control, auto day night view mirror मिलेगा आपको, इसमें एडॉन ज़्यादा, और नौ इंच का मिलेगा आपको म्यूजिक स्टीरियो, जिसमें सभी फंक्शन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। साथ में आपको थ्री सिक्सटी कैमरा भी मिलेगा एडॉन, आप यहाँ पे थ्री सिक्सटी के साथ में कर सकते हैं। उसके अलावा एक काफ़ी अच्छा फंक्शन आपको हेड ऑफ the unit भी मिलता है दोस्तों। और टॉप एंड मॉडल है तो आपको यहाँ पे हिल होल्ड वगैरह के सभी फंक्शन मिल जाएंगे। आपको हेड ऑफ the unit भी यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा, जबकि हालांकि आपको उस मॉडल में हेड ऑफ the unit नहीं अवेलेबल होती है। हेड ऑफ the unit का काम दोस्तों आपको नेविगेशन वगैरह पे लेफ्ट राइट मुड़ना है, या पावर जो आप देख रहे हैं वो पावर किस तरीके से काम करती है। हालांकि आपको दिन में अच्छे से नज़र नहीं आती है, आप इसको रात में देखेंगे तो काफ़ी बढ़िया तरीके से दिखती है। अभी डिस्प्ले पे आप देख रहे हैं तो फ्यूल लेवल वो आपको बता रहा है कि फ्यूल इसके अंदर कम है। तो ये डिस्प्ले दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले के साथ म्यूजिक स्टीरियो आपको मिलेगा नाइन इंच का, और इसके अंदर आपको आहा radio, iPhone connectivity, Apple CarPlay, three sixty view camera आपको मिल जाता है। मैं एक बार three sixty view camera on करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों देख सकते हैं थ्री सिक्सटी व्यू किस तरीके से ये दिखा रहा है आपको, पूरा साइड में मेरे थ्री सिक्सटी व्यू और आपका सराउंडिंग चेक करके पूरा बता रहा है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया फंक्शन और कितना एडवांस आपको मारुति की कार में भी ये चीज़ें मिल जाती हैं।
तो फाइनली दोस्तों बात कर लेते हैं इंजन के बारे में। तो इंजन दोनों गाड़ी के अंदर कॉमन ही अवेलेबल होता है। कुछ एडवांस फीचर हालांकि आपको अल्फा मॉडल में मिल जाते हैं, लाइक आपको हिल होल्ड का फंक्शन अवेलेबल हो जाता है। उसके अलावा जो स्पीडोमीटर है उसमें काफ़ी चेंजेस आपको देखने के लिए मिलते हैं। बाकी बात करेंगे इस इंजन के बारे में तो दोस्तों यहाँ पे वन पॉइंट टू सी सी का मारुति का काफ़ी सक्सेसफुल इंजन माना जाता है जो आपको वन पॉइंट टू सी सी के अंदर अवेलेबल होता है। हालांकि इस इंजन के अंदर आपको dual V V T, dual jet के फंक्शन मिलते हैं और आइडियल स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन मिलता है। माइलेज की बात करें दोस्तों तो लगभग साढ़े बाईस किलोमीटर की पर किलोमीटर किलोमीटर पर लीटर के एवरेज ये कार कार क्लेम करती है। और अगर बात करें तो आपको यहाँ पे सेफ्टी के सभी पैरामीटर्स अवेलेबल होते हैं। आपको six air bag, A B S, E B D, parking sensor, seat belt reminder, speed alert system, ये सारे फीचर्स अवेलेबल होते हैं। और नया प्लेटफॉर्म आपको देखने के लिए मिलता है जो सुजुकी हार्टेक प्लेटफॉर्म है, जो हाई टेंसाइल स्टील का बना हुआ है। ऑटोमोटिव ग्रेड में सबसे हाई ज़्यादा परफॉर्मेंस वाला स्टील माना जाता है। उसके अलावा दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आ गया हो तो प्लीज़ लाइक कर लीजिएगा। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। जल्दी मिलते हैं दोस्तों अपडेट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। अपना और अपने परिवार का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। गाड़ी चलाते समय सीट बेल्ट का उपयोग करें, टू व्हीलर चलाते समय हेलमेट ज़रूर पहनें, क्योंकि ये सब आपके और आपके परिवार की सुरक्षा के लिए।